नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं lomotil tablet के बारे में। इस टैबलेट के फ़ायदे, नुकसान, इस्तेमाल करने का तरीका और कितने दिनों तक इसको इस्तेमाल कर सकते हैं, इन सभी बातों को इस वीडियो में जानेंगे, तो वीडियो को पूरा देखिएगा। लेकिन उससे पहले दवाइयों की जानकारी पाने के लिए अपना डॉक्टर राज को कर दीजिए सब्सक्राइब, साथ में जो घंटी वाला निशान है उसे ऑल पे टच कर दीजिए ताकि आपको ऐसे ही वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो दोस्तों lomotil tablet आती है आरपीजी लाइफ साइंस कंपनी की और इसमें जो कॉम्पोजिशन है वो है diphenoxylate hydrochloride and atropine sulphate. और इसमें देख सकते हैं डाइफेनॉक्सिलेट इसमें है ढाई एम जी और एट्रोपाइन सल्फेट है इसमें zero point zero two five M G. तो इसका जो एम आर पी है वो भी देख लेते हैं। इक्कीस रुपये की ये है, बीस गोलियां आपको मिल जाएंगी और किसी भी मेडिकल स्टोर पे आपको बहुत ही आसानी से ये मिल जाती है। तो चलिए बात कर लेते हैं इसके यूजेस की, किस काम में इस्तेमाल की जाती है। दोस्तों lomotil tablet का इस्तेमाल दस्त, पेचिस, डायरिया, किसी भी तरह के दस्त लग रहे हों, बहुत ज़्यादा पतले दस्त हैं या पेट में मरोड़ पड़ रही है, उसको ठीक करने के लिए इस्तेमाल की जाती है। और इसका रिज़ल्ट भी बहुत ही बढ़िया देखा गया है। अगर पेट में इन्फेक्शन की वजह से दस्त लग रहे हैं या फिर गर्मी की वजह से है या बहुत ज़्यादा मरोड़ या पेट में दर्द भी हो रहा है तो भी इसको दे देते हैं। और साथ में अगर खून भी आ रहा है पेचिस में, ठीक है, दस्त आ रहा है, झाग आ रही है या फिर दस्त की वजह से पेट में सूजन हो गई है, मतलब कि ये दस्त पेचिस के लिए बहुत ही बढ़िया टैबलेट है। चाहे बड़ों को हो चाहे बच्चों को हो, किसी को भी ये टैबलेट चल जाती है और बहुत ही मशहूर टैबलेट है, आपने इसको ज़रूर देखा होगा, ठीक है। तो इसकी जो डोज़ होती है वो भी जान लेते हैं। जो बड़ों की डोज़ है अडल्ट के लिए है वो एक गोली सुबह दोपहर शाम को है और हो सकता है कि ज़्यादा अगर दस्त हो रहे हैं तो दो दो गोलियां भी दे देते हैं सुबह शाम, लेकिन डॉक्टर की सलाह से ही इसका इस्तेमाल करना चाहिए, अपनी मर्ज़ी से नहीं करना चाहिए, ठीक है। अगर बच्चों को देनी है टैबलेट, जैसे कि दो तीन साल का बच्चा है तो उसे आधी गोली दे सकते हैं सुबह शाम, वो भी डॉक्टर की सलाह के साथ ही देनी है, आपने अपनी मर्ज़ी से नहीं देनी है। डॉक्टर चेक कर लेंगे फिर ही इस इसका डोज जो है प्रॉपरली बता पाते हैं वो, ठीक है। तो और जैसे आठ दस साल का बच्चा है उसको एक गोली भी दे सकते हैं सुबह शाम, और जो ज़्यादा बड़े हैं हेल्दी हैं उसको तीन टाइम भी दे सकते हैं। तो वो डॉक्टर की सलाह के बिना ही डॉक्टर देख लेंगे बॉडी वेट और इन्फेक्शन कितना है, उसी प्रकार से इसकी डोज़ को भी बताते हैं। इसको तीन दिन रेगुलर ले सकते हैं अगर दस्त बंद ना हो। अगर दो दो तीन खुराक से, तीन खुराक से ही बंद हो जाते हैं तो इसे बंद भी कर सकते हैं, ठीक है। अगर नहीं बंद होते हैं तो तीन तीन दिन से लेके चार दिन, पाँच दिन तक दे सकते हैं, लेकिन डॉक्टर की सलाह के साथ में, ठीक है। तो इसके जो साइड इफ़ेक्ट होते हैं दोस्तों, इसलिए मैं बोलता हूँ कि डॉक्टर की सलाह के बिना नहीं लेनी है कोई भी दवाई, क्योंकि इसके कुछ दवाई के नुकसान भी हो सकते हैं, जैसे कि पेट में कब्ज़ बनना, बहुत ज़्यादा गैस बन जाना, क्योंकि जैसे टैबलेट ये एकदम से जाम कर देती है अंदर का सिस्टम, ठीक है, दस्त पेचिस को बिल्कुल जाम कर देती है, तो हो सकता है आपको कब्ज़ बन जाए, मतलब लेटरिन ना उतरे आपकी, ठीक है, तो डॉक्टर को दिखाना चाहिए। और हो सकता है गैस बन जाए पेट में, उल्टियाँ आ सकती है, घबराहट हो सकती है आपको, या फिर पूरे शरीर में खुजली हो सकती है, दाने निकल सकते हैं, उल्टी भी हो सकती है, और मतली, घबराहट, ये सब ऐसी प्रॉब्लम हो सकती है आपको इसको लेने से। अगर पहले ही टैबलेट्स लेने से आपको ऐसी कोई प्रॉब्लम लगती है तो आप अपने डॉक्टर को ज़रूर दिखाइएगा। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा, तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलेगा। धन्यवाद।